हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आशा करता हूँ बेहद अच्छे होंगे। इस छोटे से video में हम class 12th के लेसन deep water का hindi में ट्रांसलेट करेंगे Last Part. पहले दो पार्ट्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और हमने अब तक देखा किस तरह राइटर विलियम डगलस पानी के डर से उबरने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फिर भी वो तैरना सीखने की जद्दोजहद से बाज नहीं आ रहे थे, लगातार संघर्ष कर रहे थे। देखेंगे आगे क्या होता है। ओके, सेवरल आवर्स लेटर, कुछ घंटों के बाद, I walked home, मैं घर गया। I was weak and trembling, मैं कमज़ोर था और कांप रहा था। आई शूक एंड क्राइड, मैं कांप रहा था, चीख रहा था। When I lay on my bed, जब मैं बिस्तर पर लेटा। I could not eat, मैं खा नहीं सका। That night, उस रात। For days a haunting fear was in my heart, उस दिन का जो वो डर था वो मेरे मन में समाया हुआ था। The slightest exertion upset me, जरा सा भी प्रयास मुझे डरा देता था। Making me wobbly in the knees, मेरे घुटने डगमगाते थे। And sick to my stomach, और मेरा पेट खराब हो जाता था। I never went back to the pool, मैं दोबारा कभी उस पूल पर नहीं गया। आई फियर्ड वाटर, मुझे पानी से डर लगता था। आई अवॉइडेड it, मैं इससे बचा। वेन एवर I could, जब जब मैंने बाहर जाने का प्रयास किया। अ फ्यू ईयर्स लेटर, कुछ वर्षों के बाद, when I came to know, जब मुझे पता चला, the waters of the cascades, cascades के पानी के बारे में, झरने के बारे में, I wanted to get into them, मैं वहाँ जाना चाहता था। And when ever I did, जब भी मैंने ऐसा किया, whether I was wading the Titan और बम्पिंग रिवर, जब भी मैं टाइटन और बम्पिंग रिवर को, पानी को चीरते हुए आगे बढ़ा, और bathing in warm lake of the Goat Rocks, Goat Rocks की गर्म झील में मैं नहा रहा था, the terror that had seized me, उस भय ने जिसने मुझे जकड़ रखा था, इन the pool, उस पूल में, ताल में, वुड कम बैक, वापस आ जाता था। It would take possession of me completely, ये मुझ पर पूरी तरह से अधिकार जता लेता था, जमा लेता था। My legs would become paralyse, मेरी टांगें बिल्कुल जकड़ जाती थीं, अकड़ जाती थीं, एक तरह से निस्तेज हो जाती थीं। आइसी हॉरर, बर्फीला डर, वुड ग्रैब my heart, मेरे हृदय को जकड़ लेता था। This handicap stayed with me, ये अक्षमता मेरे साथ बनी रही। As the years rolled by, जैसे जैसे साल बीतते गए। In canoe on Maine lakes fishing for landlocked salmon, मैं छोटी छोटी नौकाओं में, मेन लेक्स में जाकर सालमन मछली को पकड़ना चाहता था। Bass fishing in New Hampshire, New Hampshire में ताज़े जल में बैस मछली को पकड़ना। ट्रॉट फिशिंग, ट्रॉट मछली को पकड़ना on the Deschutes and Metolius in Oregon, और ओरेगन में मेटोलियस मछली को पकड़ना। फिशिंग फॉर सलमोन, और सैलमन मछली को पकड़ना ऑन द कोलंबिया, कोलंबिया में। At Bumping Lake in the Cascades, Cascade में, बम्पिंग लेक में में मछली पकड़ना। वेर एवर I went, जहाँ जहाँ मैं गया, the haunting fear of the water followed me, पानी के उस डर ने मेरा पीछा किया। It ruined my fishing trips, इसने मेरी मछली पकड़ने की यात्राएं नष्ट कर दी। Deprived me of the joy, उस आनंद से वंचित कर दिया। ऑफ कैनोइंग, चाहे वो छोटी नौका खेना या बोटिंग या बड़ी नौका खेना, एंड स्विमिंग या फिर तैराकी करना। आई यूज्ड एवरी वे, मैंने हर तरीका अपनाया, I knew, जो जानता था, टू ओवरकम दिस फियर, इस डर से उबरने के लिए। But it held me firmly in its grip, लेकिन इसने मुझे अपनी पकड़ में रखा हुआ था। फाइनली अंत में वन अक्टूबर, एक अक्टूबर को I decided, मैंने निश्चय किया, टू गेट एन इंस्ट्रक्टर, कि मैं एक प्रशिक्षक रखूँगा, एंड लर्न टू स्विम, और स्विमिंग सीखूंगा। I went to a pool, मैं एक पूल में गया, and practised five days a week, और हफ्ते में पाँच दिन अभ्यास किया, एन आवर ईच डे, हर दिन एक घंटा। The instructor put a belt around me, instructor ने मेरे चारों ओर एक पेटी बांध दी। A rope attach to the belt, एक रस्सी उससे बांध दी बेल्ट से। वेंट थ्रू अ पुली, जो एक पुली से गुजरती थी। That ran on an overhead cable, जो ऊपर सर के एक केबल से, तार से बंधी हुई थी। He held on to the end of the rope, उसने एक सिरे से रस्सी पकड़ रखी थी। And we went back and forth, और हम पीछे और आगे बढ़ते थे। Back and forth across the pool, pool से एक सिरे से दूसरे सिरे, आवर आफ्टर आवर, एक घंटे के बाद दूसरा घंटा, डे आफ्टर डे, दिन ब दिन, वीक आफ्टर वीक, सप्ताह दर सप्ताह। On each trip across the pool, उस पूल की हर यात्रा, a bit of the panic seized me, थोड़ा बहुत डर मुझे घेरता था। ईच टाइम, हर बार, the instructor relaxed his hold on the rope, रस्सी को ढीली करता था। एंड I went under, मैं नीचे जाता था। Some of the old terror return, कुछ पुराना डर वापस आता था। एंड माई लेग्स फ्रोज, मेरे पैर जम जाते थे। इट वाज थ्री मंथ्स, तीन महीने लगे, before the tension began to slack, जब ये टेंशन कम होना प्रारंभ हुई। देन ही टॉट मी, तब उसने मुझे सिखाया, to put my face under water, कि अपने चेहरे को पानी के अंदर रखूं, एंड एक्सहेल, और सांस बाहर निकालूं, and to raise my nose, और नाक बाहर निकालूं, एंड इनहेल, और सांस अंदर लूं। आई रिपीटेड द एक्सरसाइज, मैंने ये प्रयास बार बार किया, हंड्रेड्स ऑफ टाइम, सैकड़ों बार मैंने ये एक्सरसाइज की।
बिट बाई बिट, थोड़ा थोड़ा, I shed part of the panic, जो डर था जिसने मुझे पकड़ा हुआ था, that seized me when my head went under water, जब मैं अपना सर पानी के अंदर करता था, अब धीरे धीरे कम होने लगा। Next he held me at the side of the pool, अगली बार उसने मुझे पूल के बाहर पकड़ा। And had me kick with my legs, और मुझसे पैरों से ठोकर मारने को कहा। फॉर वीक्स, हफ्तों तक, आई डिड जस्ट दैट, मैंने ठीक वैसा ही किया। एट फर्स्ट, सबसे पहले, my legs refuse to work, मेरे टांगों ने काम करने से मना कर दिया। बट दे ग्रेजुअली रिलैक्स, लेकिन धीरे धीरे वो रिलैक्स होते गए, सामान्य होते गए। एंड फाइनली, अंततः, आई कुड कमांड देम, मैं उन्हें आदेशित कर सकता था, यानी कि मेरे पैर मेरे हिसाब से चल रहे थे। Thus piece by piece he built a swimmer, इस प्रकार धीरे धीरे क्रमशः उसने मुझे एक तैराक बनाया। And when he had perfected each piece, जब उसने सारे जो, जो उसके स्तर थे वो पूरे कर लिए मुझे समझाने के, ही पुट देम टुगेदर, उन्हें इकट्ठा किया, इनटू एन इंटीग्रेटेड होल, एक समग्र तरीके से। इन अप्रैल ही सेड, अप्रैल में उसने कहा, नाउ यू कैन स्विम, अब तुम तैर सकते हो। Dive off and swim the length of the pool, crawl stroke, भुजाओं को बाहर की ओर फैलाकर कूदो और हाथों और घुटनों से अपनी यात्रा पूरी करो। आई डिड, मैंने वही किया। द इंस्ट्रक्टर वाज फिनिश, इस तरह उन प्रशिक्षक का कार्य समाप्त हुआ। But I was not finish, लेकिन अभी मैं पूरी तरह से सीखा नहीं था। आई स्टिल वंडर्ड, मैं अभी भी सोचता था, if I would be terror stricken, कि मुझे डर लगेगा, when I was alone in the pool, जब मैं पूल में अकेला होऊँगा। आई ट्राइड इट, मैं इसका प्रयास किया। I swam the length up and down, मैं एक, मैं इस ओर से उस ओर गया। टाइनी वेस्टीज, छोटी छोटी यादें ऑफ द ओल्ड टेरर, पुराने डर की, वुड रिटर्न, वापस आ गईं। But now I could frown, लेकिन अब मैं घूरना चाहता था, एंड से कहना चाहता था, टू दैट टेरर, उस भय और आतंक से, ट्राइंग टू स्केयर मी, ई मुझे डराना चाहते हो। वेल, अच्छा, हेयर इज टू यू, ये तुम हो, लुक देखो। And off I would go for another length of the pool, और इस तरह एक बार फिर मैं ताल को पूरा तैर कर पार करना चाहता था। दिस वेंट ऑन, ये स्थिति बनी रही अंटिल जुलाई, जुलाई तक। But I was still not satisfied, लेकिन अभी भी मैं संतुष्ट नहीं था। आई वाज नॉट श्योर, मैं निश्चित नहीं था, that all the terror had left, कि सारा डर चला गया है। सो I went to lake, इसलिए मैं झील पर गया। वेंट Wentworth in New Hampshire, New Hampshire में वेंटवर्थ गया।
वर्थ गया in New Hampshire New
Dived off a dock at Triggs Island, Triggs Island की झील पर जाकर मैंने छलांग लगाई। And swam two miles across the lake, और दो मील तक मैंने स्विमिंग की। To Stamp Act Island, Stamp Act Island में I swam the crawl, breast stroke, side stroke and back stroke, और हर तरह से जो जो मैंने सीखा था, रेंग कर, छाती के बल, पार्श्वतल और पृष्ठतल, मैंने स्विमिंग की। ओनली वंस, केवल एक बार, डिड द टेरर रिटर्न, डर लौट कर आया। When I was in the middle of the lake, जब मैं झील के बीचों बीच में था। I put my face under, मैंने अपने चेहरे को अंदर कर लिया, एंड सा नथिंग, और कुछ नहीं देखा, बट बॉटमलेस वाटर, केवल तलहीन पानी देखा। द ओल्ड सेंसेशन रिटर्न, वो पुरानी घबराहट लौटी। इन मिनिएचर, लघु रूप में। आई लाफ्ड एंड सेड, मैं हंसा और कहा, वेल अच्छा, मिस्टर टेरर, मिस्टर आतंक, व्हाट डू यू थिंक, तुम क्या सोचते हो, you can do to me, तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो। It fled and I swam on, और वो डर भाग गया और मैं तैरता रहा। Yet I had residual doubts, फिर भी मेरे मन में थोड़े बहुत संदेह थे। एट माई फर्स्ट अपॉर्चुनिटी, अपने पहले ही अवसर पर, आई हरीड वेस्ट में जल्दी से पश्चिम गया। Went up the Titan to Conrad Meadows, Titan में मैंने कॉनराड चारागाह में गया। Up the Conrad Creek trail to Mead Glacier, Conrad Creek trail में मेड ग्लेशियर में गया। And camped in the high meadow, और ऊंचाई पे मैंने चारागाह में कैंप लगाया। By the side of the warm lake, गर्म झील के किनारे। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, आई स्ट्राइप्ड, मैं कपड़े उतारे, डाइव्ड इनटू द लेक, झील में छलांग लगाई, and swam across to the other shore and back, दूसरे छोर पर गया, लौट के आया। Just as Don Corcoran used to do, जैसा कि डॉन कॉर्पोरन किया करते थे। आई शाउटेड विद जॉय, मैं खुशी से चिल्लाया। एंड गिलबर्ट पीक रिटर्न, और गिलबर्ट पीक ने ध्वनि को वापस लौटा ला। The echo. I had conquered my fear of water, और मैंने पानी के अपने डर पर विजय प्राप्त कर ली थी। The experience had a deep meaning for me, मेरे लिए इस अनुभव का अर्थ बड़ा गहरा है। एज ओनली दोज, केवल वे लोग, who have known stark terror, जो इस गहरे आतंक के डर को समझते हैं, एंड कंकर्ड इट, और उस पर काबू पाया है, इट कैन अप्रिशिएट, वही इसको समझ सकते हैं और उसकी प्रशंसा कर सकते हैं। In death there is peace, मृत्यु में शांति है। There is terror only in the fear of death, और मौत के डर में ही आतंक है। As Roosevelt knew when he said, जैसा कि रूजवेल्ट जानते थे जब वो कहते हैं, all we have to fear is fear itself, हम जो लोग भी डरते हैं वो स्वयं से डरते हैं। Because I had experienced both, क्योंकि मैंने दोनों का अनुभव किया, द सेंसेशन ऑफ डाइंग, मरने का डर, and the terror that fear of it can produce, और वो डर जो इस डर को उत्पन्न करता है। The will to live somehow grew in intensity, जीवित रहने की इच्छा किसी भी तरह से तीव्रता से पैदा होती। At last I felt released, अंत में मैंने अपने को मुक्त महसूस किया। Free to walk the trails, पगडंडियों पर चलने के लिए मुक्त। एंड क्लाइंब द पीक्स, और पर्वत की चोटियों पर चढ़ने के लिए स्वतंत्र। And to brush aside fear, और इन सब चीज़ों ने मेरे डर को दूर कर दिया है। सो फ्रेंड्स, आपको ये video कैसा लगा, एक लेसन, इसका एक्सप्लेनेशन, ट्रांसलेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। English by S Goswami. Bye.